Hello friends, once again I Ashutosh Shukla welcome you all. So guys, today we will discuss about the one compartment open model extravascular administration. तो आइए शुरू करते हैं। <clears throat> देखते हैं कि वन कंपार्टमेंट ओपन मॉडल से हम एक्स्ट्रावेस्कुलरली एडमिनिस्टर्ड ड्रग के फार्मेकोकाइनेटिक पैरामीटर्स को कैसे डिटरमाइन करते हैं या इनका कैसे हम फार्मेकोकाइनेटिक असेसमेंट करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। ये दिया हुआ है when a drug is administered by extravascular route, that is oral, rectal, IM, etcetera, absorption is a prerequisite for its therapeutic efficacy. अगर हम किसी भी ड्रग का एक्स्ट्रावेस्कुलर एडमिनिस्ट्रेशन करते हैं तो एब्जॉर्प्शन जो है उसका मेन फैक्टर है उसकी थेरापेटिक एफिकेसी को डिसाइड करने के लिए। मीन्स कि एक्स्ट्रावेस्कुलरली एडमिनिस्टर्ड ड्रग के एब्जॉर्प्शन रेट को हम अगर आइडेंटिफाई करते हैं it mean तो उससे हमें ये पता चल जाएगा कि हमारे ड्रग की थेरापेटिक एफिकेसी कैसी होगी। क्योंकि अगर ड्रग का आप जैसा कि जानते हैं किसी भी ड्रग का थेरापेटिक एफिकेसी तभी अच्छी होगी जब उसकी बायो अवेलेबिलिटी अच्छी होगी, और बायो अवेलेबिलिटी हमारा क्या है, ये rate and extent of absorption है। तो किसी भी एक्स्ट्रावेस्कुलर एडमिनिस्टर्ड ड्रग की थेरापेटिक एफिकेसी के लिए एब्जॉर्प्शन जो है ये मेन फैक्टर है। अब the rate of absorption may be describe mathematically as a किसी भी जो हम ड्रग है जो जिसका हमने एक्स्ट्रावेस्कुलर एडमिनिस्ट्रेशन किया है उसके रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन को हम अगर रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन का हम मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन करना चाहते हैं तो उसको हम जीरो ऑर्डर प्रोसेस या फर्स्ट ऑर्डर प्रोसेस से डिटरमाइन कर सकते हैं। जीरो ऑर्डर प्रोसेस क्या होती है, फर्स्ट ऑर्डर प्रोसेस क्या होती है, इन सबको हमने पिछले वीडियोस में डिस्कस किया है। Rate, rate constant and order of reactions का वीडियो है, वहाँ पे हमने डिस्कस किया है। उसको आप जीरो ऑर्डर प्रोसेस और फर्स्ट ऑर्डर प्रोसेस को समझने के लिए आप उन वीडियोस को प्रिफर कर सकते हैं। तो हम इनको जीरो ऑर्डर प्रोसेस या फर्स्ट ऑर्डर प्रोसेस है, जैसे कि जीरो ऑर्डर प्रोसेस के लिए जो हमें रिएक्शन मिलती थी वो क्या थी, D C upon D T is equal to minus K C की पावर एन। अगर यहाँ पे N is equal to zero हो जाता था तो वो हो जाती है हमारी zero order process, and if N is equal to one then equation will be first order process. और जो जैसे कि हमने यहाँ पे मान लीजिए इसको लिया जीरो ऑर्डर प्रोसेस के लिए D C upon D T is equal to minus K C, K minus K C की पावर जीरो, तो ये वन हो जाएगा। तो यहाँ पे ये बचेगा minus D C upon D T is equal to minus K, जो कि आपका रिप्रेजेंट करता था कि ये हमारी जो जीरो ऑर्डर प्रोसेस ज़ीरो ऑर्डर प्रोसेस जो हमारी रिएक्शन है ये कांस्टेंट है, मीन्स इस पे इनिशियल कंसंट्रेशन का कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। यहाँ पे जो एब्जॉर्प्शन होता है ये कांस्टेंट रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन होता है। और वहीं पे <clears throat> हम जब फर्स्ट ऑर्डर प्रोसेस लेते थे तो फर्स्ट ऑर्डर प्रोसेस में एन की वैल्यू वन रखने पे हमें क्या मिलता है, D C upon D T is equal to minus K C. यानी यहाँ पे इनिशियल कंसंट्रेशन जो होती है ये प्लाज्मा कंसंट्रेशन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। तो अब इनको हम, यानी हमने यहाँ देखा कि एब्जॉर्प्शन रेट को डिटरमाइन हम दो प्रोसेस से कर सकते हैं, जीरो ऑर्डर प्रोसेस से और फर्स्ट ऑर्डर प्रोसेस से। अब इसका हम ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन करते हैं, ग्राफ्स के थ्रू इसे समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे हमने एक ग्राफ प्लाट किया, हम दो तरीके के ग्राफ प्लाट करेंगे, एक रेगुलर प्लॉट और एक log, log, semi logarithmic plot. Log form में हम ग्राफ प्लाट करेंगे। तो यहाँ हमने वाई एक्सिस पे लिया A R A, A R A means amount remaining to absorb और टाइम के वर्सेस। तो यहाँ पे जब हम देखेंगे कि यहाँ हमें जो ग्राफ मिलेगा जीरो ऑर्डर में, चूंकि ये कांस्टेंट है, जैसे ही इनिशियल कंसंट्रेशन टाइम के साथ इसकी जो ड्रग की जीरो ऑर्डर प्रोसेस में जो भी हमारी ड्रग की कंसंट-, इनिशियल कंसंट्रेशन होगी वो टाइम के साथ डिक्लाइन करेगी। तो यहाँ पे क्या होगा, लीनियर ग्राफ मिलेगा और वहीं पे फर्स्ट ऑर्डर में हमें कर्वी लीनियर ग्राफ मिल रहा है। एंड लॉग के फॉर्म में अगर हम देखें तो यहाँ पे लॉग के फॉर्म में फर्स्ट ऑर्डर में हमें लीनियर ग्राफ मिल रहा है, वहीं जीरो ऑर्डर के केस में हमें ये क्या कर्वी लीनियर ग्राफ मिल रहा है। यानी कि यहाँ पे ये हम देख रहे हैं कि जीरो ऑर्डर प्रोसेस जो है, जीरो ऑर्डर प्रोसेस ये, अ, इंडिपेंडेंट है ए आर के, मीन्स की अमाउंट ऑफ ड्रग रिमेनिंग जो, अ, अमाउंट ऑफ ड्रग जो कि रिमेनिंग है एब्जॉर्प्शन के लिए, जिसका एब्जॉर्प्शन अभी बाकी है, उसका जीरो ऑर्डर प्रोसेस पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा है। यहाँ कांस्टेंट रेट से एब्जॉर्प्शन हो रहा है। वहीं, अ, फर्स्ट ऑर्डर प्रोसेस के साथ इंक्रीजिंग इफेक्ट हमें दिखेगा। तो ये हो गया हमारा ग्राफ, ये, अ, मीन्स जीरो ऑर्डर प्रोसेस के लिए और फर्स्ट ऑर्डर प्रोसेस के लिए। तो यहाँ से हम ये देख लेंगे अगर हमें लीनियर रिप्रेजेंटेशन मिल रहा है then that is zero order process, और अगर हमें, अ, कर्वी लीनियर ग्राफ मिल रहा है that is first order process. वहीं लॉग फॉर्म में अगर हमें लीनियर ग्राफ मिल रहा है तो वो फर्स्ट ऑर्डर प्रोसेस को रिप्रेजेंट करेगा, और अगर कर्वी लीनियर मिलेगा तो वो जीरो ऑर्डर प्रोसेस को रिप्रेजेंट करेगा। तो अब हम देखते हैं कि अगर हमारा ड्रग का, जब हमने ड्रग को extravascular administration किया तो extravascular administration करने के बाद the rate of change in the amount of drug in body, जो रेट ऑफ चेंज या रेट ऑफ जो रिएक्शन होगी उसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। तो rate of change in the amount of drug in body हम इसे रिप्रेजेंट करते हैं किससे, D x upon D T से। And D x upon D T आपको पता है क्या होता है, D x upon D T is equal to rate of absorption minus rate of elimination. तो यहाँ पे हमारा रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन क्या है, D x E V upon D T, इसे हम कहेंगे rate of absorption, and D x C upon D T ये हमारा है रेट ऑफ एलिमिनेशन। तो हमारी जो जनरल इक्वेशन बनी ये जो कि रिप्रेजेंट करेगी rate of change in the amount of drug in the body, means body में जो ड्रग प्रेजेंट है हमारी उसके अमाउंट में जो चेंज हो रहा है, वो जो रेट ऑफ रिएक्शन है उसको हम इस जनरल इक्वेशन से रिप्रेजेंट करेंगे। अब जनरल जो हमारी ड्रग वन कंपार्टमेंट kinetics को फॉलो करती है उसके प्लाज्मा उसका जो plasma concentration time profile curve है वो या जो प्लाज्मा कंसंट्रेशन टाइम प्रोफाइल है वो किस कौन, उसमें कौन कौन से फेजेस इन्वॉल्व होंगे, किन से मिलके बनेगा, ये हम देख लेते हैं। तो हमने यहाँ पे ग्राफ प्लाट किया प्लाज्मा ड्रग कंसंट्रेशन और टाइम के अगेंस्ट, तो हमें जो ग्राफ मिलेगा यहाँ पे हमें तीन तरीके के फेजेस इसमें देखने के मिलेंगे, देखने के लिए मिलेंगे कि जब तक ये हमारी बॉडी में ड्रग रहेगी, इस हमारी जो बॉडी में ड्रग प्रेजेंट रहेगी तो तीन फेजेस में यहाँ पे हमारा ड्रग का मूवमेंट देखने को मिलेगा, या हम इसे कह सकते हैं ये ओवरऑल फार्मेकोकाइनेटिक मूवमेंट है ड्रग का। तो सबसे पहले जब ड्रग हमारी इनिशियल ड्रग जो है, मीन्स जब हमारी ड्रग एक्स्ट्रावेस्कुलर साइट्स पे आएगी और उसका एब्जॉर्प्शन होना शुरू होगा और वो एब्जॉर्ब होके जब पीक पे पहुंचेगी तो ये जो फेज होगा आपका, मीन्स इनिशियल ड्रग ड्रग के एडमिनिस्ट्रेशन से लेके उसके कंप्लीट एब्जॉर्प्शन तक, या ये हम कह सकते हैं उसके हाईएस्ट एब्जॉर्प्शन तक का जो फेज होगा इसे हम कहेंगे एब्जॉर्प्शन फेज। और जब ड्रग अपने एब्जॉर्प्शन के हाईएस्ट पीक पे पहुंच जाएगी, यानी जब ड्रग का मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन होगा, तो ये जो पॉइंट है ये कहा जाता है सी मैक्स, यानी maximum concentration of drug in plasma, या इसे हम पीक प्लाज्मा कंसंट्रेशन भी कहते हैं। और इस सी मैक्स को अचीव करने में जो टाइम लगता है उसे हम कहते हैं T max. Then C max पे हमारा जो एब्जॉर्प्शन होता है, ये एब्जॉर्प्शन रेट यहाँ पे एलिमिनेशन रेट के इक्वल हो जाता है। सी मैक्स जो ये हाईएस्ट पीक पे हमारा एब्जॉर्प्शन और एलिमिनेशन रेट दोनों इक्वल हो जाते हैं। Then absorption phase के बाद जो हमारा फेज इन्वॉल्व होगा <clears throat> ये होगा आपका पोस्ट एब्जॉर्प्शन फेज, मीन्स यहाँ पे टिश्यूज के या साइट ऑफ एक्शन पे ड्रग का डिस्ट्रीब्यूशन होगा। इस फेज को हम कहेंगे post absorptive phase. And then फिर जब ड्रग का एब्जॉर्प्शन पूरी तरीके से खत्म हो जाएगा तो वो फेज फिर जो ड्रग डिक्लाइनिंग का फेज होगा उसे हम कहेंगे एलिमिनेशन फेज। तो ये हमने एक जनरल रिप्रेजेंटेशन देखा कि अगर कोई ड्रग हमारी वन कंपार्टमेंट kinetics को फॉलो कर रही है तो उसके plasma concentration time profile curve में कौन कौन से फेजेस इन्वॉल्व होंगे। तो यहाँ पे मेनली तीन फेजेस इन्वॉल्व होंगे, एब्जॉर्प्शन फेज होगा, पोस्ट एब्जॉर्प्शन फेज होगा और <coughs> एलिमिनेशन फेज होगा। तो जो मेन फार्माकोकाइनेटिक पैरामीटर्स की हम स्टडी करेंगे वो है आपका सी मैक्स है, टी मैक्स है, then elimination rate.
तो हम देखते हैं देखिए ये इक्वेशनल रिप्रेजेंटेशन की हमारा एब्जॉर्प्शन फेज पे जो रेट होगा, एब्जॉर्प्शन रेट क्या होगा और एलिमिनेशन रेट क्या होगा। जब हमारी ड्रग का एब्जॉर्प्शन हो रहा है, यानी ये जो फेज है आपका जो एब्जॉर्प्शन फेज है, यहाँ पे आप देखिए अगर ड्रग का एब्जॉर्प्शन हो रहा है और ड्रग का कंप्लीट एब्जॉर्प्शन नहीं हुआ है तो इस फेज पे जो रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन होगा ये एलिमिनेशन के रेट से ज़्यादा होगा। और हम रेट ऑफ जो rate of drug in body जो रेट ऑफ रिएक्शन है उसको रिप्रेजेंट करने के लिए हम दो ही पैरामीटर लेते हैं, इनपुट एंड आउटपुट को। तो यहाँ पे जो एब्जॉर्प्शन रेट होगा वो एलिमिनेशन के रेट से ज़्यादा होगा। तो ये जो हम इसका रिप्रेजेंटेशन करेंगे वो ये होगा d x E upon d t is greater than d x E upon d t, means की rate of absorption is greater than the rate of elimination. And C max के पॉइंट पे आपको पता है सी मैक्स पे क्या होगा, एब्जॉर्प्शन रेट आपका एलिमिनेशन रेट से ज़्यादा होगा, तो सॉरी इक्वल होगा। यहाँ पे एब्जॉर्ब सी मैक्स यानी हाईएस्ट पीक के पॉइंट पे हमारा जो एब्जॉर्प्शन रेट होगा ये एलिमिनेशन रेट के बराबर, यानी दोनों ही, चूंकि ये हमारी ड्रग हाईएस्ट पीक पे है तो इस पॉइंट पे दोनों ही जो भी रेट है, दोनों भी प्रोसेस है, ये दोनों इक्वल होंगी। एंड पोस्ट एब्जॉर्प्शन फेज पे जब हमारा पोस्ट एब्जॉर्प्शन फेज होगा, यहाँ पे हमारी जो ड्रग की कंसंट्रेशन है, ये ड्रग जो रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन है, ये rate of absorption rate of elimination से कम होगी। मीन्स यहाँ पे पोस्ट एब्जॉर्प्टिव फेज में एलिमिनेशन प्रोसेस ये ग्रेटर ग्रेटर होगी comparison to rate of absorption. और आफ्टर कंप्लीशन ऑफ ड्रग, जब ड्रग का एब्जॉर्प्शन कंप्लीट हो जाएगा तो ड्रग का एब्जॉर्प्शन कंप्लीट होने पे इसका रेट जीरो हो जाएगा। और जो प्लाज्मा लेवल मीन्स जब हमारा ड्रग का एब्जॉर्प्शन पूरी तरीके से हमारी कंप्लीट ड्रग एब्जॉर्ब हो जाएगी, अपने हाईएस्ट पीक पे पहुंच जाएगी, फिर उसका डिक्लाइन होना शुरू हो जाएगा। तो कंप्लीट एब्जॉर्प्शन के बाद जो हमारा रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन होगा ये जीरो हो जाएगा और जो प्लाज्मा लेवल टाइम कर्व होगा इसको हम ये रिप्रेजेंट करेंगे केवल एलिमिनेशन फेज से। तो यहाँ पे हमने देख लिया कि किसी भी ड्रग का जो वन कंपार्टमेंट kinetics को फॉलो करती है उसके प्लाज्मा कंसंट्रेशन टाइम प्रोफाइल में कौन कौन से फेजेस मिले होते हैं या किन किन फेजेस से वो करेक्टराइज होती है, उनका हमने यहाँ पे इक्वेशनल रिप्रेजेंटेशन भी देखा। अब हम zero order absorption model extravascular administration को यहाँ पे डिज़ाइन करेंगे। देखते हैं जीरो ऑर्डर एब्जॉर्प्शन मॉडल कैसा होता है।
ये जो हमारा ज़ीरो ऑर्डर एब्जॉर्प्शन मॉडल है, ये similar to that for constant rate of infusion. जैसा कि हमने rate of infusion infusion administration के केसेस केस में देखा था, वैसा ही ये सेम इसका ज़ीरो ऑर्डर एब्जॉर्प्शन मॉडल की भी डिज़ाइन होगी। तो यहाँ पे ये हमारा एक सेंट्रल कंपार्टमेंट होगा जो blood and other body tissues का बना होगा, और यहाँ पे जो टिश्यूज होंगे ये हाईली परफ्यूज टिश्यू होंगे। तो यहाँ पे ड्रग हमारी एक्स्ट्रावेस्कुलर साइट पे पहुँचेगी, फिर वो आर आर ज़ीरो क्या होगा आपका, ये रेट ऑफ इन्फ्यूज़न या हम इसे कह सकते हैं रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन, जो कि रिप्रेजेंट करेगा जीरो ऑर्डर एब्जॉर्प्शन को। Then के ही आपका रेट ऑफ एलिमिनेशन। और यहाँ पे जो इक्वेशन बनेंगी, जो ये जीरो ऑर्डर एब्जॉर्प्शन मॉडल के लिए जो भी इक्वेशन बनेंगे वो हम इक्वेशन चाहे एक्स के फॉर्म में यानी amount of drug present in body इसके फॉर्म में देखें, या कंसर्न प्लाज्मा कंसंट्रेशन प्रोफाइल के सॉरी प्लाज्मा ड्रग कंसंट्रेशन के उसमें फेवर में देखें, वो सभी कंसंट्रेशन जो इन्फ्यूज़न मॉडल में आईवी इन्फ्यूज़न के केस में जो भी वहाँ पे एप्लीकेबल थी इक्वेशन, जो भी इक्वेशन वहाँ पे लगी थी, वही सेम इक्वेशन यहाँ पे भी फॉलो होंगी। वहाँ पे जो प्राइमरी इक्वेशन थी हमारी वो क्या थी, D X upon D T, यानी change in rate, uh, amount of drug in body, dx upon dt is equal to R0 minus K E X। फिर फर्दर इसको हमने uh, और सिंप्लीफाई करके इसको एक्स uh, के फैक्टर में एंड कंसंट्रेशन के फैक्टर में देखा था। तो उस यही वही सेम इन्फ्यूज़न रेट वाली जो आईवी इन्फ्यूज़न मॉडल में जो भी हमने यहाँ इक्वेशंस यूज की थी वो same zero order absorption model में भी एप्लीकेबल होंगी। तो आप इसको देखने के लिए या इसको समझने के लिए आईवी इन्फ्यूज़न वाला वीडियो लेक्चर आप देख सकते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं first order absorption model extravascular administration. First order absorption में हम इस हम इसकी डिज़ाइन करेंगे तो ये हमारा ये इसका model one compartment open model का डिज़ाइन मिलेगा। तो यहाँ पे हमारा क्या है, ये रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन है जो फर्स्ट ऑर्डर एब्जॉर्प्शन को रिप्रेजेंट करेगा, एंड then फिर यहाँ पे रेट ऑफ एलिमिनेशन। तो इसका इक्वेशन जो बनेगा, हम इक्वेशन देखते हैं, d x upon d t is equal to K A X A minus K E X. K A आपका क्या है, के है first order absorption rate constant and X A क्या है, amount of drug at extravascular site, या इसे हम कह सकते हैं amount of drug remaining to be absorb. अब इसका हम फर्दर इंटीग्रेशन करेंगे तो इंटीग्रेशन करने के बाद हमें जो इक्वेशन मिलेगी यहाँ पे, इंटीग्रेशन किस तरीके से हम इसका करेंगे हमने पिछले वीडियोस में डिस्कस किया है। तो वहाँ पे हम ये जब इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो हमें इक्वेशन मिलेगी एक्स के, एक्स के फेवर में जब हम इक्वेशन देखेंगे तो यहाँ पे हमें मिलेगा x is equal to K A F X zero upon K A minus K E, E की power minus K E T minus E की पावर माइनस K A T. और ये जो हमें ये जो वैल्यू मिली है के ए एफ एक्स जीरो, हमने जब आई we bolus के केस में देखा था, जब हमने इक्वेशंस को सॉल्व किया था, उसको अरेंज किया था, तो हमें एक इक्वेशन मिली थी x is equal to X zero E की पावर माइनस के ई टी। तो यहाँ पे ये जो एक्स ए है, यहाँ पे हम इसकी वैल्यू रखेंगे तो ये एक्स ए हमारा क्या हो जाएगा, इसको हम फ्रैक्शन के केस में लेंगे, यानी फ्रैक्शन ऑफ ड्रग एब्जॉर्ब या fraction of amount of drug present in body, तो ये हमारा एफ एक्स जीरो ई की पावर माइनस के ई टी हो जाएगा। वही वैल्यू यहाँ पे पुट की गई है। तो इंटीग्रेशन करने के बाद हमें जो x की वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी के A F x zero के ए माइनस के ई की पावर माइनस के टी माइनस ई माइनस ई की पावर के A T. And then इसको अगर हम कंसंट्रेशन के टर्म में, आ, में ट्रांसफॉर्म करते हैं तो हमें जो इक्वेशन मिलेगी वो क्या मिलेगी, C is equal to K F X zero upon V D K E minus K E यानी की पावर माइनस के ई टी माइनस ई की पावर के A T. C is equal to यहाँ पे हम एक्स is equal to जो वी डी सी पुट करेंगे तो ये इक्वेशन हमें ये मिलेगी। तो यहाँ पे हमने देख लिया फर्स्ट ऑर्डर, जो फर्स्ट ऑर्डर एब्जॉर्प्शन मॉडल का मेन इक्वेशन हमें क्या मिलेगी, ये हमें मिलेगी ये d x upon d t equal to K X A minus K E X. Then इसको हमने एक्स के फॉर्म में यानी amount of drug present in body and plasma concentration के फॉर्म में भी देख लिया। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग ये बात करेंगे कि कैसे हम फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक मॉडल्स के फार्माकोकाइनेटिक पैरामीटर्स को असेसमेंट करेंगे। I hope कि आपको समझ में आया होगा। इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में ड्रॉप कर सकते हैं एंड इस लेक्चर के नोट्स को आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you very much.